नमस्कार प्यारे बच्चों, मेरा नाम अभिषेक है और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ क्लास 11th का टॉपिक है unit 7 7.5 guiding around the heritage sites. Heritage संबंधी जितनी भी Activities थी पर्यटकों के द्वारा की जाती हैं पर्यटन स्थलों पे, वो सारी चीज़ों से संबंधित जानकारी मैंने आपको पहले ऑलरेडी पहले दी जा चुकी है। लेसन आपका Unit 7 से संबंधित जानकारी, इसके पहले वाले, अ, 7.1, 7.2, 7.3 एंड 7.4 से संबंधित वीडियो हमने ऑलरेडी बना चुका है। इसके बाद हम 7.5 पे आते हैं, guiding around the heritage site. इसमें आपको बताया गया है एवरी मॉन्यूमेंट, कोई भी मॉन्यूमेंट है, हिस्टोरिकल प्लेस है, वेदर इट इज आर्कियोलॉजिकल और heritage site, has a lot of story to tell. जी हाँ, डेफिनेटली कोई भी आर्कियोलॉजिकल साइट, कोई भी हिस्टोरिकल साइट, किसी का भी इतिहास है, किसी भी पर्यटन स्थल का भिन्न भिन्न प्रकार का इतिहास है, तो उसमें भिन्न भिन्न प्रकार की स्टोरी होती है। इतिहास से संबंधित चीज़ें तभी जानने में आपको इंटरेस्ट आएगा जब आपके पास नॉलेज होगी। जिनके पास नॉलेज नहीं होगी वो देख के फ़ोटो खींच के चले जाएंगे, लेकिन उनको समझ में नहीं आएगा कि एक्चुअली वो टूरिज्म स्थल, पर्यटन स्थल क्यों बनाया गया था, उसका मेन मोटिव क्या था, मेन रीज़न क्या था। तो इन चीज़ों से संबंधित चीज़ें जो हैं यहाँ पे बताई गई हैं कि जानकारी जो है वो देने के लिए किस पर्सन की इम्पोर्टेंस है, कौन पर्सन ज़रूरी है। वो बताया गया है कि lot of story to tell, बहुत सी कहानियां हैं बताने के लिए। For a tourist just visiting a site और seeing the remains of building, palace, fort without a guide और साइट इंटरप्रेटर्स is meaningless. अब मीनिंगलेस कब होगा? जब मज़ा आपको तभी आएगा टूर में जब पैलेस घूम रहे हैं, फोर्ट घूम रहे हैं, किसी पर्यटन स्थल पर जा रहे हैं, तो वहाँ पे अगर Guide होगा तो आपको रियल फील आएगी उस पर्यटन स्थल की, उससे संबंधित इंफॉर्मेशन मिलेगी, जानकारी मिलेगी। तो Guide का होना आवश्यक है, तभी आप पूर्ण रूप से पर्यटन संबंधी एक्टिविटी करने में आपको भी खुद से अंदर से इंटरेस्ट आएगा। तो ये चीज़ें जो हैं Guide का होना इंपॉर्टेंट है, इसीलिए बताया गया है guiding around the heritage site. Trained guide help a tourist to understand the meaning of signs होते हैं, फिगर्स होते हैं, पिक्चर्स होती हैं, डायग्राम होते हैं, स्क्रिप्ट होते हैं, स्कल्पचर्स हैं, importance of site, monument and building. अब ये भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ें जो हैं, पुराने ज़माने की जो चीज़ें, आर्कियोलॉजिकल चीज़ें, हिस्टोरिकल साइट्स हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, जहाँ पे पर्यटक जा रहे हैं वहाँ पर साइन होते हैं, फिगर होते हैं, पिक्चर्स होते हैं, डायग्राम्स होते हैं, स्कल्पचर्स होते हैं। तो इन चीज़ों से संबंधित जानकारी तभी आपको मिलेगी जब आप Guide को हायर करोगे, ट्रेंड और प्रोफेशनल Guide को हायर करोगे। उनकी मदद से पर्यटक भिन्न भिन्न प्रकार की जानकारी अर्जित करते हैं पर्यटन स्थल से संबंधित।
Write ups and audio guides are available in several places which help tourist to understand the importance of a site और मॉन्यूमेंट। अब आज के टाइम बच्चों टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ती जा रही है वैसे वैसे Guide से संबंधित ऑडियो है वो भी लोगों को दिया जाता है ताकि वो पर्यटन स्थल पर घूम घूम कर उस ऑडियो को सुनते हैं तो उससे भी उनको काफ़ी मदद मिलती है और वो उस पर्यटन स्थल के बारे में जान लेते हैं। तो ये सभी चीज़ें गाइड्स के तौर पर भी अभी के टाइम डिनोट की जा रही है। भारत सरकार भी इस पर वर्क ऑन कार्य कर रही है। In India government licence Tourist guide are permitted to guide tourist in monument and historical site. भिन्न भिन्न प्रकार के जो भी भारत में मॉन्यूमेंट्स हैं, हिस्टोरिकल साइट्स हैं, वहाँ पर टूरिस्ट Guide होते हैं जो कि गवर्नमेंट के द्वारा लाइसेंस प्राप्त उनको होते हैं। जी हाँ बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि टूरिस्ट Guide जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो जब भी किसी भी पर्यटन स्थल में किसी भी पर्यटक को जाना है वो हर प्रकार की जानकारी उन्हें उसी Guide के माध्यम से मिलती है। वो कोई भी हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट हो सकता है, कोई भी Guide जो है वो टूरिस्ट प्लेस पर जो भी पर्यटन संबंधी साइट है, स्कल्पचर्स हैं, पिक्चर्स हैं, डायग्राम्स हैं, स्क्रिप्ट्स हैं, वो सभी से संबंधित जानकारी उनके पास होती है। Since the availability of trained guide are comparatively less in tourist site, several state government also have come up with guide training programs. Guide training program भिन्न भिन्न प्रकार की स्टेट गवर्नमेंट जो है वो लॉन्च कर रही है ताकि गाइड्स लोग भिन्न भिन्न प्रकार के पर्यटन स्थलों से संबंधित जानकारी एकत्रित करें और टूरिस्ट लोगों को उस पर्यटन स्थल पर घुमाएँ। इससे संबंधित मोस्टली फाउंड किया गया है इंडिया में Guide की संख्या, ट्रेंड Guide की संख्या कम है, तो इसी वजह से Guide से संबंधित ट्रेनिंग प्रोग्राम लॉन्च किए जा रहे हैं। Tourist guide plays a very important role in order to make visit a complete tour for every tourist. सभी टूरिस्ट के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं Guide, तो वो कंप्लीट टूर करवाते हैं गेस्ट को, टूरिस्ट को। Ability to provide correct and factual information, ability to examine script and pictures, उनके पास ये एबिलिटी होती है, सही जानकारी, एक्यूरेट और सटीक जानकारी होती है Guide के पास। वो हर स्क्रिप्ट को एग्जामिन करते हैं, पिक्चर्स और जो भी दृश्य हैं पर्यटन स्थल से संबंधित, वो हर प्रकार की जानकारी Guide के पास होती है।
Interpret them in to tourist in a simple and easy language. सीधी और आसान भाषा में वो टूरिस्ट Guide जो होते हैं वो इंटरप्रेट करते हैं, लैंग्वेज भाषा को तब्दील करते हैं। सीधी और सामान्य जो भाषाएँ होती हैं टूरिस्ट की लैंग्वेज में उन्हें समझाते हैं। हमेशा उत्सुकता रहती है टूरिस्ट को, तो उसे पूर्ण रूप से जानकारी देना, उनकी उत्सुकता को और बढ़ाना, ये Guide की स्पेशलिटी होती है कि उनसे संबंधित जानकारी पर्यटकों को दें। यही Guide की स्किल होती है, एसेंशियल स्किल होती है कि वो हर प्रकार की जानकारी वो एकत्रित करते हैं और वही सारी जानकारी टूरिस्ट लोगों को बताते हैं। There are also visitor interpretation centres located near almost every important site. सभी इम्पॉर्टेंट साइट्स के आसपास विजिटर्स इंफॉर्मेशन सेंटर होता है जहां से लोग जानकारी एकत्रित कर सकते हैं। In India we can find the concept of visitor management and visitor interpretation centres, V I C. V I C का फुल फॉर्म है विजिटर इंटरप्रिटेशन सेंटर्स। ये जो भी सेंटर होते हैं यहाँ पे भिन्न भिन्न प्रकार के विजिटर्स मैनेजमेंट संबंधी हर प्रकार की चीज़ें जो है, गतिविधि हैं, वो हर प्रकार की चीज़ों पर ध्यान दिया जाता है। Guide बुक बनाई जाती है, इंफॉर्मेशन दी जाती है, पर्यटकों के लिए ये जानकारी साझा की जाती है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है इन सभी से संबंधित जानकारी टूरिस्ट की मदद करने के लिए दी जा रही है। ये सभी ऑफिस जो है which enable a visitor to get first hand information about a site. जो साइट है वो नेशनल पार्क भी हो सकता है, म्यूजियम हो सकता है, कोई भी पर्यटन स्थल होता है, उनसे संबंधित जानकारी एक बार में ही वो सभी प्रकार की जानकारी पर्यटकों को दी जा सके, इससे संबंधित ये सेंटर्स बनाए गए हैं। अब बच्चों जो नेशनल पार्क हैं उससे संबंधित भी जानकारी विजिटर इंटरप्रिटेशन सेंटर में दी जाती है, which help the tourist to know about nature, जो मदद करता है टूरिस्ट लोगों को नेचर से संबंधित जानकारी देने के लिए। इसमें इकोसिस्टम से संबंधित, वनस्पति और जीव से संबंधित भिन्न भिन्न प्रकार के स्पेशल फीचर्स जो हैं नेशनल पार्क से संबंधित, वो सभी चीज़ें वी आई सी की मदद से पर्यटकों को जानकारी दी जा रही है। Provide the significance of site in terms of history, heritage through photographs. भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ें जो हैं जिसकी मदद से लोग जानकारी दिए रहे हैं वी आई सी की मदद से, उसमें फ़ोटोग्राफ्स भी दिखाया करते हैं उस पर्यटन स्थल की, ऑडियो विजुअल मीडिया की मदद से भी दिखाया करते हैं, पर्यटन स्थल को प्रमोट कर रहे हैं लोग। टच स्क्रीन से संबंधित स्पेशल मूवी शोज़ बनाते हैं, लाइट एंड साउंड शोज़ भी हो रहे हैं। रेड फोर्ट में दिल्ली, ग्वालियर फोर्ट मध्य प्रदेश, चित्तौड़गढ़ राजस्थान, temple sites like Khajuraho Madhya Pradesh, Somnath Gujarat, ये भिन्न भिन्न प्रकार के पर्यटन स्थल से संबंधित जानकारी लोगों को दी जा रही है, जिससे कि लोगों के अंदर आकर्षण हो रहा है और उस पर्यटन स्थल पर जाने के लिए वो लोग आकर्षित होकर उस जगह घूमते हैं और पर्यटन संबंधी Activities किया करते हैं। Light and sound show recreate the history.
By using the combination of colour supported by proper audio background. भिन्न भिन्न प्रकार के लाइट एंड साउंड शो होते हैं। आप किसी पर्यटन स्थल पे गए होगे तो वहाँ पे आपने देखा होगा लाइट एंड साउंड शो जो होता है, वहाँ पे फिगर्स, फोटोग्राफ्स, ऑडियोज सुनाए जाते हैं, जिससे कि लोग पुराने ज़माने की चीज़ों से संबंधित जानकारी वो लोग उस फिल्म में देख लेते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा अट्रैक्शन है पर्यटन स्थल से संबंधित। ऑडियो टूर्स होते हैं जिसमें कि पर्यटकों, विदेशी पर्यटकों को घुमाने में मदद करता है। उनकी भाषा में जानकारी जो है वो ऑडियो उस पर्यटन स्थल से संबंधित बनाया जाता है, जो कि भारत सरकार के द्वारा इसमें वर्क ऑन किया जा रहा है। वो भिन्न भिन्न प्रकार की ऐतिहासिक साइट्स होती हैं, उनसे संबंधित जानकारी मिलती है, which is really helpful for foreign tourist. Foreign tourist लोग की भाषा जो होती है भिन्न भिन्न प्रकार की होती है। विश्व में भिन्न भिन्न जगहों से वो आते हैं, उनकी भाषाएँ डिफरेंट होती हैं, जो कि उन्हीं की भाषा में ऑडियो होता है, जिसकी मदद से वो उस पर्यटन स्थल के बारे में जान लेते हैं। The audio guide instrument used with headphones, headphone की मदद से वो उस ऑडियो को सुनते हैं। Allows a visitor to choose his language from a limited number of options. भिन्न भिन्न प्रकार के ऑप्शंस होते हैं, उसकी मदद में अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं लोग और उसी भाषा के उसमें उनको ऑडियो मिलता है और ऑडियो की मदद से वो टूर करते हैं। The commentary is informative and authentic. बहुत ही अच्छी जानकारी उसे मिलती है, पूरी जानकारी पूर्ण रूप से ऑडियो में मिल सकती है उसी की भाषा में, जो भी पर्यटक जिधर से आया है उसी की भाषा में वो ऑडियो होगा। Usually a map of site is also provided in order to locate different sites. Map की मदद से भिन्न भिन्न प्रकार से संबंधित लोगों को लोकेट कर सकते हैं, उस साइट से संबंधित जानकारी एकत्रित कर सकते हैं। Guiding टूर से संबंधित numbered sign boards at different point help the visitor to stop a particular place. भिन्न भिन्न प्रकार के साइन बोर्ड्स होते हैं पर्यटन स्थलों पर, जिसकी मदद से विजिटर्स को मदद करने के लिए उस डिस्क्रिप्शन को लगाया जाता है और भिन्न भिन्न प्रकार के उस पर्यटन स्पॉट जो होता है वहाँ पे कोई साइन बोर्ड होता है, कोई लोगो होता है, जिसकी मदद से वो पर्यटन, पर्यटक जो होते हैं उनकी भाषा में, इंग्लिश में या मोस्टली हिंदी में उनकी भाषा में वो लिखा होता है। उस पर्यटन स्थल से संबंधित टोटल डिस्क्रिप्शन लोग पढ़ सकते हैं। Through it enables a visitor to get clear information about a historical site. यही सारी जानकारी लोग क्लियर इन्फॉर्मेशन में उनको मिल जाती है पर्यटन स्थल पे ही जो साइन बोर्ड होते हैं उसकी मदद से। But it lack person touch of a guide language interpreter who can also relate a history of a place with local customs and local people. But guide की भी बहुत ही महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है, Guide का भी होना वहाँ पे बहुत आवश्यक है। ओनली साइन बोर्ड देख के ही वो सारी जानकारी आप नहीं ले लेंगे। तो भिन्न भिन्न प्रकार के कस्टम्स, ट्रेडिशंस जो हैं, जो संस्कृति है, रीति रिवाज है, उनसे संबंधित जानकारी तभी मिलेगी जब Guide को लोग हायर करेंगे। वो लोकल पीपल हो सकते हैं, वहाँ के रहने वाले निवासी हो सकते हैं, उनसे लोग जानकारी एकत्रित कर सकते हैं टूरिस्ट के तौर पर।
Another advantage of guide is a cheaper comparing to hire a licence guide. अब Guide जो होता है, लाइसेंस्ड Guide जो होता है, उसकी कॉस्ट ज़्यादा होती है हायर करने की, लेकिन ऑडियो Guide जो होता है, जो आप मोबाइल में हेडफोन लगा के सुन लेंगे तो वो बहुत ही चीपर प्राइस में, सस्ते में आपको मिल जाएगा। तो ये बहुत ही भिन्न भिन्न प्रकार की सुख सुविधाएँ हैं जो कि कॉम्पिटिटिव मार्केट में लोग टूरिस्ट की मदद करने के लिए लेके आ रहे हैं। But a guide is not only a interpreter at many occasions, but also he and she can help the tourist to take right direction and get appropriate information in crowded attraction. सही जानकारी मिले, पूर्ण रूप से जानकारी मिले, टूरिस्ट लोगों को मदद मिले, एक सही डायरेक्शन में पर्यटक जाएं, उनको कोई उस वक्त सिचुएशन के अंतर्गत पूर्ण रूप से जानकारी देने वाला वही पर्सन है, वो Guide जो उनके साथ हमेशा रह रहा है। तो Guide का एक अलग ही महत्व है जो कि ऑडियो विजुअल में हो सकता है मिल जाए, लेकिन उसमें भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो होगी पर्सन को टूरिस्ट स्पॉट पर। तो Guide जो होता है उसका एक महत्वपूर्ण योगदान है, भले ही वो पैसे अलग ले रहे हैं लेकिन उनकी जो इम्पोर्टेंस है वो डिफरेंट है। A good guide represent mirror of Indian culture for every visitor, he and she act as an ambassador of heritage. एक अच्छा Guide यही रिप्रेजेंट करता है भारत के कल्चर को, संस्कृति को, रीति रिवाज को। वो भारत की जो विरासत है उसको प्रमोट कर रहा है, उसको बढ़ावा दे रहा है। तो ये इम्पोर्टेंस है Guide की। इसके बाद इधर और भी कुछ जानकारी दी गई है, उसमें ये बताया गया है कि भिन्न भिन्न प्रकार के कुछ ऐसे भी Guide होते हैं जो अनऑथोराइज्ड Guide होते हैं, जिनके पास कोई लाइसेंस नहीं होता, जो इनकम जनरेट करने के लिए वो उस पर्यटन स्थल पर पर्यटकों को घुमाते हैं। उन टूरिस्ट से संबंधित बताया गया है कि वो गैरकानूनी टूरिस्ट लोगों को घुमा रहे हैं। तो ऐसे गाइड्स सही जानकारी नहीं दे सकते हैं, ऐसी कोई गारंटी नहीं रहती। तो वो सारी चीज़ें भी बताई गई हैं कि उन लोगों में क्या-क्या फॉल्ट होती हैं, उन लोगों में पुअर लैंग्वेज स्किल होती है। कुछ ऐसे भी टूरिस्ट लोग होते हैं वो पैसे बचाने के लिए अनऑथोराइज्ड और अनलाइसेंस्ड Guide को ले लेते हैं। तो ये चीज़ें गलत हैं जिसकी वजह से उन्हें सही जानकारी नहीं मिल पाती है। जिनको जानकारी नहीं होती है वो गलत जानकारी भी दे सकते हैं। तो इसलिए लोग कुछ पैसे सेव मनी करने के लिए वो पुअर लैंग्वेज वाले Guide को ले लेते हैं, जो कि एक बहुत ही ख़राब एक्सपीरियंस देता है टूरिस्ट लोगों को। तो उस पर्यटन स्थल पर एक लाइसेंस्ड Guide जो होता है वो सही जानकारी देगा, तो उसकी मदद से ही लोग उस पर्यटन स्थल पर घूमें, जिससे कि एक बढ़िया और सही जानकारी मिले लोगों को, पर्यटकों को, और उस पर्यटन स्थल पर घूमने का एक अलग ही एक्सपीरियंस लोगों को मिलेगा।
इसमें बच्चों और भी कुछ जानकारी दी गई है। इसमें यही बताया गया है कि हिस्टोरिकल साइट जो है वहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है सही जानकारी देना लोगों को। वो एम्प्लॉयमेंट की वजह से कुछ लोकल पीपल्स भी Guide वाले पेशे में आ जाते हैं और वो Guiding करने लगते हैं जो बिना लाइसेंस के होते हैं। तो उन्हें भी जानकारी सही होनी बहुत ही आवश्यक है, उन्हें भी ट्रेनिंग लेनी आवश्यक है। It is found that in many historical site private property maintain the exhibits and site in proper way and maintenance is taking place time to time. समय जैसे जैसे बदलते जा रहा है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस की भी मदद से उस पर्यटन स्थल को संरक्षित करने के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के महत्वपूर्ण कदम उठाए जा रहे हैं हमारी भारत सरकार के द्वारा। उनकी मेंटेनेंस भी ज़रूरी है और वहाँ पर जो भिन्न भिन्न प्रकार की अमेनिटीज़ संबंधी सुख सुविधाएँ जो दी जा रही हैं पर्यटकों को, उस पर भी वर्क ऑन किया जा रहा है। एक अच्छा एक्सपीरियंस पर्यटकों को दे सकें। भारत के इतिहास से संबंधित और विरासत से संबंधित हर प्रकार की जानकारी पर्यटकों को दी जा सके और प्रॉपर्टी भी अच्छी रहे, वेल मेंटेन्ड रहे, मॉन्यूमेंट अच्छे रहें, उससे संबंधित हर प्रकार की गतिविधियाँ जो हैं, भिन्न भिन्न प्रकार के पर्यटन स्थलों को संरक्षण से संबंधित भी जो Activities हैं वो भी एक तरह से हमारी गवर्नमेंट के द्वारा की जा रही है। वही सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं बच्चों। इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं उसे यहाँ पे बताया गया है। Points to remember. A tourist guide is a representative of culture, tradition and heritage site. Tourist guide जो होता है वो एक रिप्रेजेंटेटिव होता है संस्कृति, रीति रिवाज से संबंधित और विरासत से संबंधित साइट का। बच्चों यहाँ पे जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स दिए गए हैं उसका मुख्य उद्देश्य Guide है। अब Guide के पास भिन्न भिन्न प्रकार की जानकारी होनी चाहिए पर्यटन स्थल से संबंधित। वो कल्चर हो सकते हैं, ट्रेडिशन हो सकते हैं, heritage साइट्स हो सकती हैं, भिन्न भिन्न प्रकार के पर्यटन संबंधी जो स्थल है वहाँ से संबंधित पर्यटकों के देने के लिए जानकारी उनके पास होनी चाहिए। वो विजिटर्स की नॉलेज के अंतर्गत उन लोगों को हर प्रकार की जो डिटेल है उन्हीं की सिंपल लैंग्वेज में, मातृभाषा जो उनकी है उनमें वो समझा सकें Guide, वही सारी चीज़ें बताई गई हैं। इसके बाद बताया गया it is the duty of the authorities to check the availability of trained guide at the destination. ये सभी जिम्मेदारी है उस अथॉरिटी की जो कि स्टेट गवर्नमेंट की और Ministry of Tourism की, कि वो ट्रेंड Guide को रखें और उनकी अवेलेबिलिटी हमेशा पर्यटन स्थलों पर चेक करते रहें, ताकि कोई untrained staff as a guide वहाँ पर टूरिस्ट लोगों को वहाँ पर घुमाने से संबंधित सर्विसेज न दे, क्योंकि अगर अनट्रेंड स्टाफ होंगे तो इससे हमारी रेपो रेपुटेशन जो होगी हमारे इंडिया की पर्यटन स्थल की वो डाउन हो जाएगी, क्योंकि वो सभी चीज़ें जानकारी सही तरह से वो नहीं दे पाएंगे पर्यटकों को। तो एक रेप्यूटेड जगह से, डेस्टिनेशन से ट्रेंड Guide होना आवश्यक है उस पर्यटन स्थल पर। Tourist look for authentic and factual information on a site और अ प्लेस।
टूरिस्ट हमेशा सही जानकारी देखता है, सही तरह से उनको जानकारी उनके पास होनी चाहिए, तो इसलिए वो ऑथेंटिक और सही चीज़ों को हमेशा सर्च करता रहता है और इन्फॉर्मेशन गैदर करता रहता है उस साइट और प्लेस से संबंधित। Before tourist choose a site और attraction they will search all information sources related to site. Tourist हमेशा ये ध्यान में रखता है कि जब भी किसी पर्यटन स्थल पर जा रहा है, जैसे कि ताजमहल जा रहा है, तो ताजमहल जाने से पहले वो हर प्रकार के जो भी उनसे संबंधित नॉलेज है इंटरनेट पे वो कलेक्ट कर लेता है, वो सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन को सर्च कर लेता है, सोर्सेज से संबंधित हर प्रकार की साइट से संबंधित जानकारी एकत्रित कर लेता है, जिसकी वजह से वो बहुत ही अच्छी जानकारी एकत्रित कर पाता है और फिजिकली भी उस पर्यटन स्थल पर चला जाता है, जिसकी मदद से वो टोटली इंटरटेन्ड हो जाता है। उस पर्यटन स्थल से संबंधित जानकारी भी एकत्रित कर लेते हैं और कहीं फॉरेन में जाकर भी पर्यटकों को उससे अवगत कराते हैं, उस पर्यटन स्थल से संबंधित जानकारी देते हैं। तो इसके साथ ही बच्चों आज का सेशन यहीं ख़त्म करते हैं। इसके बाद हम न्यू सेशन लेके आएंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।